गाइस, कल या तो मार्केट बहुत तेज़ी के साथ नीचे गिर जाएगा या बहुत तेज़ी के साथ मार्केट में हमें अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए मिलेगा। उसके पीछे का रीज़न है अमेरिका में एक इवेंट। आज एक न्यूज़ आने वाली है अमेरिका का इन्फ्लेशन डेटा, जिसके बेस पर हमारा मार्केट कहीं ना कहीं रिएक्ट करने वाला है। अब आप लोग जानते ही हैं कि इन्फ्लेशन डेटा क्या होता है, महंगाई का डेटा है। अगर महंगाई बढ़ेगी तो सेलर पैसा बनाएगा और महंगाई अगर कम होगी तो बायर पैसा बनाएगा। ये सीधा सा जवाब है। अब बात करते हैं इस डेटा के बारे में। देखिए, डेटा पूरे तरीके से निगेटिव है। FII लगातार कैश मार्केट में बिकवाली करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर हमें एक डर बना हुआ है कि मार्केट में हमें जो भी अपसाइड का मूवमेंट मिलेगा वह सस्टेन होगा या नहीं होगा, क्योंकि FII जब तक सेलिंग पर रहेंगे मार्केट में कोई भी बड़े लेवल पर अपसाइड का मूवमेंट हमें देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। ठीक है, तो डेटा निगेटिव है। अब बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले Nifty के बारे में कि Nifty में हमारे पास कौन से लेवल्स हैं। तो देखिए, Nifty में हमारे पास एक लेवल आता है जिसके ब्रेकडाउन पर हम यहाँ पर सेलिंग के लिए जा सकते हैं और वह लेवल है गाइस यहाँ पर 22,150, यानी कि आज का डे लो। अगर कल के दिन मार्केट में ये डे लो ब्रेक होता है तो हमें बहुत तेज़ी के साथ मार्केट में गिरावट देखने के लिए मिलेगी और मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट में अगर गिरावट हुई तो मार्केट वापस से यहाँ पर 22,000 का लेवल टच कर सकता है। ठीक है, और अगर मार्केट में हमें अपसाइड के मूवमेंट के बारे में सोचना है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि मार्केट यहाँ पर 22,250 से लेकर 22,300 तक मार्केट में एक रेंज है। अगर इस रेंज का ब्रेकआउट होता है तो मार्केट में हमें 22,500 का लेवल बहुत आसानी से और बहुत तेज़ी के साथ देखने के लिए मिल जाएगा। तो ज़रूरत है हमें 22,250 के ब्रेकआउट की और 22,301 के ब्रेकआउट की। ठीक है, ये थे हमारे कुछ Nifty के लेवल्स। अब बात करते हैं bank nifty के बारे में। देखिए, bank nifty में अगर हमें ट्रेड करना है तो हमारे पास दो लेवल्स हैं जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर हमें सेल साइड के बारे में सोचना है तो 47,525 यानी कि आज का डे लो जब तक bank Nifty ब्रेकडाउन नहीं करेगा तब तक हमें तेज़ी के साथ गिरावट देखने के लिए नहीं मिलेगी। और अगर bank Nifty यहाँ पर 47,525 का ब्रेकडाउन करता है तो हमें यहाँ पर 47,000 का लेवल जो एक साइकोलॉजिकल नंबर है यहाँ तक मार्केट यानी कि 500 पॉइंट का मूवमेंट हमें bank Nifty के अंदर सेल साइड की तरफ देखने के लिए मिल सकता है। और अगर हमें अप साइड के बारे में सोचना है तो जब तक मार्केट यहाँ पर इस लेवल का यानी कि 47,928 का ब्रेकआउट नहीं करता है, यानी कि इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट नहीं करता है, तब तक मार्केट में हमें कोई भी बड़े लेवल पर अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर 47,928 का ब्रेकआउट हुआ तो मार्केट के अंदर 48,238 का लेवल हमें आसानी के साथ देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, और अगर 48,238 के ऊपर भी मार्केट निकलता है तो 48,500 लास्ट रेजिस्टेंस होगा। देखिए, आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जो लोग अभी तक optiontrading में लॉस पर लॉस किए जा रहे हैं तो ट्रेडिंग बिलियनर 2.0 आपकी काफ़ी हद तक मदद कर सकता है। आपको जीरो टू एडवांस बनाने के लिए कोर्स बनाया गया है। मेरा 4 से 5 साल का जो एक्सपीरियंस है, मैंने इस एक्सपीरियंस को इस कोर्स के अंदर डाला है और जिस व्यक्ति ने भी अभी तक इस कोर्स को लिया है, सीखा है, समझा है, वो लगातार इस मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। ठीक है, और अगर आप हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को बाय कर सकते हैं, ये आपकी काफ़ी हद तक मदद करेगा आपको एक एडवांस लेवल तक ट्रेडिंग सिखाने में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.